स्वागत है आप सबका फिर से एक नए वीडियो पर। आइए देखते हैं मैथ में प्रॉफिट और लाभ से, प्रॉफिट और लॉस से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण क्वेश्चंस। अगर मैं वीडियो पसंद आएगा तो दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा, लाइक कीजिएगा। चैनल पर नए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब दोस्तों जरूर कीजिएगा। आइए देखते हैं पहला क्वेश्चन। रमेश ने एक साइकिल रुपया बारह सौ में खरीदी और 25 प्रतिशत लाभ पर बेच दी, उसका विक्रय मूल्य ज्ञात कीजिए। कैसे ज्ञात करेंगे? तो सबसे पहले दे दिया हुआ है बारह सौ रुपया में खरीदी, यानी कि CP दिया हुआ है उसका। तो CP दिया हुआ है कितना में खरीद रहा है? बारह प्रतिशत, बारह सौ रुपये में। तो बारह सौ रुपये में उसने खरीदा है। लाभ कितना है, यानी कि प्रॉफिट परसेंट देखेंगे तो प्रॉफिट परसेंट कितना है उसका, तो प्रॉफिट परसेंट जो है ना वो पच्चीस परसेंट का है, तो पच्चीस परसेंट का प्रॉफिट है। अब कह रहा है कि उसको उसका विक्रय मूल्य ज्ञात कीजिए, SP कह रहा है, SP ज्ञात कीजिए। तो SP इक्वल टू होता क्या है, तो आप जानते हैं SP equal to CP bracket में hundred plus profit percent, profit को पी से डिनोट करेंगे, परसेंट लिख लेंगे, अब बाई हंड्रेड, यही तो होता है ना। अब आगे देखेंगे इसको तो सीधे सीधे लिखेंगे S P is equal to formula पे रख देंगे, तो कितने में खरीदा है, CP कितना है तो बारह सौ है, ब्रैकेट में हंड्रेड अब प्लस प्रॉफिट कितने का है तो पच्चीस पच्चीस परसेंट का है, अब बाई हंड्रेड कर लेंगे तो हंड्रेड। देखिए अब इस दो जीरो से ना इस दो जीरो को काट देंगे, याद रखिएगा ब्रैकेट वाला नहीं काटा जाता, ब्रैकेट के बाहर वाला काटेंगे। तो अब S P equal to आपको कितना मिल गया, तो S P equal to आपको मिल गया इज इक्वल टू बारह मल्टीप्लाई एक सौ पच्चीस, एक सौ पच्चीस मिल गया। अब इसी को मल्टीप्लाई कर लीजिए तो बारह मल्टीप्लाई एक सौ पच्चीस मिला हुआ है आपका, तो S P is equal to सीधा सीधा यहाँ पे लिखिए बारह मल्टीप्लाई एक सौ पच्चीस, मल्टीप्लाई करेंगे तो बारह पच्चीस साठ, बारह दूनी चौबीस, छः तीस, बारह कने बारह, ए तीन पंद्रह, तो पंद्रह सौ रुपया उसका SP है। यानी कि विक्रय मूल्य क्या है, तो उस साइकिल का विक्रय मूल्य, यानी रमेश ने उस साइकिल को पंद्रह सौ रुपये में बेच दिया है। देखिए दोस्तों इस क्वेश्चन में कहा गया है कि एक फूलदान का लागत मूल्य रुपया एक सौ अस्सी है, यदि दुकानदार को इसे दस प्रतिशत हानि से बेचना पड़े तब उसका विक्रय मूल्य है। लागत मूल्य यानी कि उसका CP कितना है, तो CP है आपका एक सौ अस्सी रुपया है, तो लिख लीजिए एक सौ अस्सी रुपया। कितना हानि से बेचना पड़ रहा है, तो लॉस परसेंटेज है, loss percentage is equal to दस परसेंट का लॉस है। अब सीधे सीधे आपको क्या मालूम करना है, विक्रय मूल्य मालूम करना है, तो सीधे सीधे SP वाला फार्मूला लगाइए, S P is equal to C P ब्रैकेट में हंड्रेड अब प्लस, यहाँ पे प्लस नहीं ना करेंगे, याद रखिएगा, हानि है तो माइनस करेंगे, minus loss percent, loss percent profit रहता है तो प्लस करते हैं और हानि रहता है तो माइनस करते हैं, तो बाई हंड्रेड, बस ऐसे कर लेंगे। अब SP विक्रय मूल्य हमको पूछ रहा है तो SP is equal to सीधे सीधे फार्मूला में रखेंगे, CP कितना है तो 180, ब्रैकेट में 100 माइनस कितने परसेंट का लॉस हो रहा है, 10 परसेंट का लॉस हो रहा है, तो 10 और बटा 100 लिख लेंगे। इतना ही तो करना है ना। अब देखेंगे तो S P is equal to हमको कितना मिल गया, 180 मल्टीप्लाई, इसको देखिए 100 में से 10 माइनस करेंगे कितना आएगा, 90 आएगा, और बटा ये 100 आ गया। कोई कंफ्यूजन है यहाँ तक? अब देखिए एक जीरो से एक जीरो काट सकते हैं और दूसरे जीरो से इस दूसरे जीरो को काट लेंगे, तो आपको SP कितना मिल गया, तो सीधे सीधे यहाँ पे देखेंगे तो S P is equal to अट्ठारह मल्टीप्लाई नौ मिल गया। अब मल्टीप्लाई करिए, नौ अट्ठे बहत्तर, दो सात, नौ इक्यानवे नौ और सात सोलह, यानी एक सौ बासठ रुपया। लागत मूल्य है एक सौ अस्सी रुपया, लेकिन किसी कारणवश उसको दस परसेंट के हानि पे बेचना पड़ रहा है, तो विक्रय मूल्य कितना है, एक सौ बासठ रुपया है। देखिए दोस्तों इस क्वेश्चन में कहा गया है, एकदम कॉन्सेप्ट क्लियर करते हुए पढ़िए। एक वस्तु रुपया साठ में क्रय की गई है, क्रय की गई है मतलब खरीदी गई है, तो CP इसका कितना है, तो CP देखेंगे तो यहाँ पे लिख लीजिए CP इसका साठ रुपया है, और कितना लाभ उसको बेच दी गई है, बीस प्रतिशत लाभ पर बेच दी गई है, यानी कि प्रॉफिट परसेंट कितना है, तो प्रॉफिट, प्रॉफिट परसेंट जो है उसका बीस परसेंट का प्रॉफिट परसेंट है। अब पूछ रहा है कि SP बताइए, विक्रय मूल्य बताइए, यानी कि SP आपसे क्या किया जा रहा है, पूछा जा रहा है। तो बस ऐसे क्वेश्चन को सिंपली जो जो दिया है लिख लीजिए। अब हम इसे SP पूछ रहा है ना, तो हम सीधे सीधे लिखेंगे SP का formula. SP is equal to होता क्या है, तो आपको अभी तक याद हो गया होगा कि SP is equal to क्या होता है, तो CP ब्रैकेट में हंड्रेड अब प्लस प्रॉफिट है ना, तो यहाँ पे लिखेंगे प्रॉफिट परसेंट अब बाई हंड्रेड। ये तो हो गया आपका फार्मूला। इसी फार्मूला पे हम क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। तो S P is equal to क्या मिल गया आपको, तो S P is equal to C P कितना है, तो साठ रुपया है, और आपका हंड्रेड अब प्लस प्रॉफिट कितना है, तो बीस परसेंट का प्रॉफिट है, और बाई हंड्रेड। सिंपली ऐसे फार्मूला में हम सारे वैल्यू को पुटअप कर लेंगे। अब हम देखेंगे तो S P, S P is equal to कितना है आपका, तो साठ तो लिखेंगे ही लिखेंगे, मल्टीप्लाई हंड्रेड और प्लस बीस, एक सौ बीस हो जाएगा। कोई कंफ्यूजन हो बोलिएगा जरूर, बाई हंड्रेड। एक प्यारा सा लाइक भी कर दीजिए दोस्तों।
जीरो से जीरो कट गया, तो कितना आ गया है, तो बारह गुणे छः, यानी SP आपको कितना मिल गया, तो SP is equal to मिल गया बारह छके बहत्तर। तो यही आपका आंसर है बहत्तर। यानी कि वस्तु का क्रय मूल्य साठ रुपया है, बीस प्रतिशत लाभ पर उसको बेचेंगे तो SP कितना मिलेगा हमको, बहत्तर रुपया मिलेगा। ये आपका आंसर हो गया। देखिए दोस्तों, कह रहा है इस क्वेश्चन में कि दिनेश एक घड़ी को रुपया तीन सौ साठ में बेचकर बीस प्रतिशत का लाभ कमाता है, घड़ी का क्रय मूल्य ज्ञात कीजिए। सीधा सीधा दिया हुआ है यहाँ पे बेचकर, यानी कि SP दे दिया हुआ है यहाँ पे, SP इक्वल टू कितना दे दिया है, तो रुपया तीन सौ साठ दिया हुआ है। और आपका लाभ कितने का है, तो प्रॉफिट इज इक्वल टू दिया हुआ है, प्रॉफिट यानी कि लाभ प्रतिशत दिया हुआ है, बीस परसेंट का वो लाभ कमाता है। अब आपसे पूछ क्या रहा है, तो यहाँ पे आपसे CP पूछ रहा है ना, तो CP का फार्मूला लिखिए। CP का फार्मूला क्या होता है, CP is equal to SP multiply hundred by hundred. देखिए प्रॉफिट रहेगा तो प्लस, लॉस रहेगा तो माइनस। प्रॉफिट हो रहा है तो यहाँ पे हम लिखेंगे प्लस और प्रॉफिट परसेंट, बस यही फार्मूला आपको यूज कर लेना है सिंपली। अब देखेंगे तो CP is equal to SP कितना है, तो तीन सौ साठ रुपया है, मल्टीप्लाई हंड्रेड बाई, अब आपको क्या करना है यहाँ पे, तो हंड्रेड अब प्लस प्रॉफिट परसेंट कितना है, तो बारह का है। बस इसको सॉल्व कीजिए पहले। तो अब देखेंगे ना, तो CP, CP is equal to हमको कितना मिल जाएगा, तो तीन सौ साठ मल्टीप्लाई हंड्रेड अब बाई एक सौ बारह, सॉरी ये बीस है ना, ये बीस है, तो एक सौ बीस मिल जाएगा। इतना मिल गया हमको। अब इसको सॉल्व करेंगे तो देखिए एक जीरो से एक जीरो काट सकते हैं, कट गया। बारह के टेबल से छत्तीस कट जाता है, बारह के बारह, बारह दूनी चौबीस, बारह तीन छत्तीस, तो हमको CP कितना मिल गया, तो CP is equal to हमको यहाँ पे मिल जाएगा तीन गुणे सौ, तीन गुणे सौ मतलब सौ तिहाई तीन सौ। तो यही आपका क्या है, CP है, यानी कि वस्तु का क्रय मूल्य क्या है, यानी घड़ी का क्रय मूल्य तीन सौ रुपये है। क्वेश्चन कैसा लगा कमेंट जरूर करके बताइएगा दोस्तों। वीडियो अगर मैं अच्छा लग रहा है दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा, लाइक कीजिएगा, चैनल पर नए हैं चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में इसी तरह के कुछ नए प्रश्नों के साथ। Best of luck.